हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, ज़रूर आप भी डरे हुए होंगे और मैं भी डरा हुआ हूं कि मार्केट के अंदर क्या हो रहा है और आगे क्या होगा, हमारे पोर्टफोलियो का क्या होगा, हमारे पैसों का क्या होगा, कब इनकी प्राइसेस जो है वो हमारे एसेट्स की मतलब ऊपर जाएंगी और हम वो प्रॉफिट जो कभी हमें अपने पोर्टफोलियो में दिख रहा था वो देख पाएंगे या वो जो ख्वाब हम यहाँ पर लेकर आए थे वो पूरे होंगे। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि हिस्ट्री के बगैर या पास्ट के बगैर कोई फ्यूचर नहीं होता, तो मेरा अपना ख्याल भी बिल्कुल यही होता है कि अगर आप पास्ट से वाकिफ़ होंगे, पास्ट को जानते और समझते होंगे तो आप अपने फ्यूचर के बारे में सही डिसीजंस ले सकेंगे, आप अपने प्रेजेंट को सही समझ सकेंगे। तो दोस्तों सेवन बिगेस्ट crypto currency dips जो हैं वो आज मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। वो शेयर करने का जो मकसद है वो एक्चुअली ये है कि इस वाला जो डिप इसमें हम जिसमें चल रहे हैं इसको हमें समझने में आसानी हो। सेवन ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसके बाद दोस्तों मैं आपके साथ अपने व्यूज़ शेयर करूंगा ताकि हम समझ सकें कि ये जो अभी डिप चल रहा है जिसमें हमारा नुकसान हुआ है इसको हम किस तरह से फेस कर सकते हैं या इसके लिए हमें मेंटली या फिर यह है कि ट्रेडिंग के लिए किस तरह प्रिपेयर होना होगा। नंबर वन पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, उसमें दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, आप खुद भी देख सकते हैं, जून 11 को 99% जो है वो प्राइस इसका गिर गया, बल्कि उससे भी ज्यादा कह सकते हैं। ये बात है दोस्तों जून 2011 की, जब बिटकॉइन को पैदा हुए या उसको जन्मे अभी सिर्फ दो साल ही हुए थे, 2009 में पैदा हुई है बिटकॉइन और 2011 में एक्सचेंज जो है, जो मतलब वाहिद एक एक्सचेंज था cryptocurrency का, उसने ऐलान कर दिया कि हमारे ऊपर एक अटैक हो चुका है और वहां से दोस्तों धड़ाम करके बिटकॉइन की जो प्राइस है वो पेनी तक आ गई, मतलब वन सेंट एक रुपए तक आ गई। जबकि उस वक्त प्राइस में जो इंक्रीजमेंट हुआ था वो दो डॉलर से बत्तीस डॉलर तक पहुंच चुकी थी। तो आप खुद अंदाज़ा करें बत्तीस डॉलर की चीज़ अगर आपको दोस्तों एक रुपए में मिले तो ये कितना परसेंटेज बन सकता है, ये आप खुद कर सकते हैं। अगस्त 2012 में दोस्तों बिटकॉइन के साथ ये हुआ कि सात लाख बिटकॉइन चोरी हो गई और जिसने ये किया था वो उसने एक्चुअली एक पोंजी स्कीम बनाई थी और उसने लोगों को मायल किया था कि आप मेरे पास रखें और यहाँ से आपको सेवन परसेंट वीकली प्रॉफिट मिलेगा। ये सब कुछ तो हुआ, उसको सज़ा भी हुई, लेकिन दोस्तों सात लाख बिटकॉइन जो है वो चोरी हुए और दोस्तों उसकी वजह से प्राइस में 56% जो है वो डिक्रीज़ हमें उस वक्त नज़र आया। उसके बाद दोस्तों 2013 में 83% प्राइस डाउन गया, लेकिन एक्चुअली उसकी वजह कोई और नहीं, खुद बिटकॉइन की पॉपुलैरिटी थी। बिटकॉइन इतना पॉपुलर हुआ कि जिस एक्सचेंज पर उसकी ट्रेडिंग होती थी उसका पूरा सिस्टम crash कर गया और दोस्तों उसकी प्राइस जो है वो 260 से आ गई 50 डॉलर पर। और ये बात है 2013 की, इतनी कोई पुरानी बात भी नहीं है, बस ये है कि इथेरियम शायद उसी वक्त पैदा हुआ था। 2013 में ही दोस्तों जब चाइना ने बैन करने का ऐलान कर दिया बिटकॉइन को या क्रिप्टो करेंसीज को, उस वक्त भी यही हुआ कि ओवरनाइट दोस्तों बिटकॉइन की प्राइस 50 परसेंट डाउन हो गई। अब ये चाइना का प्रॉब्लम क्रिप्टो करेंसीज के साथ हमेशा से चलता आया है, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये भी है कि चाइना पहला मुल्क होगा, बल्कि हो चुका है जिसने अपना स्टेबल कॉइन भी लॉन्च कर दिया। और दोस्तों आने वाले वक्त में ज़्यादा फैसिलिटेशन भी चाइना ही करेगा। 2017 में दोस्तों एक बबल आया था जब बिटकॉइन की प्राइस 20,000 डॉलर को टच करने लग गई थी और ये दोस्तों प्राइस उठी थी बहुत नीचे से, लेकिन उसी साल में एक्चुअली प्राइस फिर डाउन गया और वापस आ गया 12,000 डॉलर तक। लेकिन उसकी वजह दोस्तों कुछ और नहीं, इन्वेस्टर्स का जो प्रॉफिट टेकिंग की साइकोलॉजी होती है वही था और हर कोई ये करता है। उन्होंने अपना प्रॉफिट निकाला तो प्राइस जो है वो वापस बारह डॉलर तक आ गई। उसके बाद दोस्तों कुछ मार्केट में ऐसे रूमर्स भी चले कि जापान और कोरिया वगैरह जो है वो बैन करने जा रहे हैं बिटकॉइन को, क्योंकि वहां पर कुछ हैक्स भी हुए थे। इसकी वजह से प्राइस दोस्तों और भी नीचे आने लग गया। 2018 में दोस्तों हमने देखा कि बिटकॉइन का प्राइस कहाँ ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर और कहाँ तीन हज़ार डॉलर, लेकिन 2018 में दोस्तों हमें प्राइस जो है वो बिटकॉइन का थ्री थाउजेंड डॉलर पर मिला। 2020 में दोस्तों पेंडेमिक भी आया था, उसने वैसे डायरेक्टली बिटकॉइन को हिट नहीं भी किया, लेकिन जैसे ही मार्केट crash हुआ था तो उसके साथ बिटकॉइन भी crash हुई और बिटकॉइन की प्राइस दोस्तों राउंड अबाउट 50% डाउन चली गई और इसका प्राइस दोस्तों टेन थाउजेंड डॉलर से आ गया फोर थाउजेंड डॉलर तक। और ये मैं बात आपको बता जो रहा हूँ वो है दोस्तों 2020 की, जस्ट बिफोर वन ईयर, मतलब एक तरह से एक से डेढ़ साल पहले की मैं बात बता रहा हूँ, जब बिटकॉइन आप खरीद सकते थे तो दोस्तों चार हज़ार डॉलर में, और ये मार्च की बात है, जबकि इस वक्त गिरकर भी दोस्तों उसी बिटकॉइन की प्राइस आपको मिल रही है thirty seven, thirty six thousand dollar. अभी जो डिप आया है दोस्तों, उससे पहले एक डिप आया था, उसमें I don't know कौन कौन आप में से जो है वो हमारे साथ था, क्योंकि हमने तो वो डिप भी झेला है और देखा है। ये बात है दोस्तों मई 2021 की। अगर आप तब नहीं थे तो भी कमेंट में मुझे बताएं, तब थे तो भी मुझे कमेंट में बताएं कि वो डिप आपने देखा और एक्सपीरियंस किया था। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, वो जो डिप आया था उसमें प्राइस 53% डाउन हो गया था बिटकॉइन का। अब बाकी क्रिप्टो करेंसीज इस सारी सूरत हाल में दोस्तों क्या झेल रही थी, क्या उनकी कंडीशन थी, यहाँ पर मैंने आपको नहीं बताया। आप खुद समझ जाइएगा कि जब बिटकॉइन की हालत ये होती है तो बाकी क्रिप्टो करेंसीज जो है वो आसमानों को नहीं छू रही होती। अप्रैल 2021 में दोस्तों एक्चुअली हुआ ये कि टेस्ला के जो सीईओ हैं एलॉन मस्क साहब, उन्होंने कहा कि बिटकॉइन एनवायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है, जबकि हानिकारक है इन्वायरमेंट के लिए, नेचर के लिए। तो वहाँ से प्राइस गिरना शुरू हुआ, क्योंकि उससे पहले दोस्तों बिटकॉइन एक्सेप्ट की जाती थी टेस्ला के पास, लेकिन बाद में उन्होंने ऐलान किया कि हम अब बिटकॉइन को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वहाँ से प्राइस गिरा। उसके बाद चाइना में से एक फंड उठा और चाइना ने भी ये किया कि बैन कर दिया Cryptocurrency को। वहाँ पर माइनिंग फार्म जितने भी लगे हुए थे वो सारे के सारे क्लोज कर दिए गए। वहाँ से प्राइस दोस्तों सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर से गिरकर ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर तक आ गया। अब ये जो परसेंटेज बनता है दोस्तों वो बनता है 53%। इतनी गिरावट के बाद दोस्तों हमने देखा कि कुछ ही मंथ्स में प्राइस आ गया सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर पर। अब एक और कड़ा वक्त आ गया है। Actually these are the corrections I think. कुछ भी जो है वो फियर मार्केट में पैदा हो, कुछ भी हो, लेकिन प्राइस गिरते हैं और फिर वहाँ से नए बायर्स पैदा होते हैं, फिर प्राइसेस जो है वो हमेशा ऊपर जाते हैं। यहाँ पर भी दोस्तों एक ऐसी नई सिचुएशन पैदा हो गई है जिसमें अभी हम जी रहे हैं। इससे पहले वाली मैं झेल चुका हूँ, आपने भी मैं भी झेली हो। मैंने आपको कहा कि आप मुझे बता ज़रूर दीजिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। अब ये जो दोस्तों सिचुएशन है जिसमें अभी हम जी रहे हैं, इसमें भी बड़ा फियर है कि crypto का पता नहीं क्या होगा, हमारे पोर्टफोलियो का पता नहीं क्या होगा। तो मेरा ख्याल है कि अच्छा ही होगा, बुरा कुछ होता नहीं है। इतनी हिस्ट्री जो मैंने अभी आपको बताई है वो दोस्तों पेनी से बिटकॉइन जो है वो सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर तक पहुंच गया, तो ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर या ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर भी अगर लगा ले, वहां से फिर बिटकॉइन के लिए वन लाख डॉलर तक पहुंचना कोई बहुत बड़ा मसला है नहीं। बस वो देखेंगे और वो यहाँ से अपना प्रॉफिट बना सकते हैं जो कि पेशेंस जानते हो, सब्र करना जानते हो, या फिर यह है कि वेट एंड वॉच की गेम के खिलाड़ी हों। अब देखिए ना दोस्तों, बातों बातों में मैंने प्रेजेंट जो डिप है वो भी आपके साथ डिस्कस कर दिया, उस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके साथ मैंने डिस्कस कर दिया। आई होप सो कि ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको अच्छी लगी होगी, मेरी बातें ज़रूर आपको अच्छी लगी होंगी, चेहरा अच्छा लगे ना लगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।